हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो सब लोग? आई होप सब लोग अच्छे होंगे, बेहतर होंगे और स्वस्थ होंगे। स्वागत है आपका AffairsCloud learn to lead में। Good morning to all the students. तो आज हम डिस्कस करेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट current अफेयर 25 June 2022 के। आप दो बेस्ट इमेजेस यहाँ पे देख रहे हो, लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट current अफेयर को डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक जो है वो आपने जरूर देखना है।
लेकिन सबसे पहले आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें, करियर्स क्लाउड को अपने गूगल प्ले स्टोर के ऊपर जाएं और इसको डाउनलोड करें। उसके बाद अपनी ईमेल आईडी के थ्रू लॉगिन कर लें और लॉगिन करने के बाद क्रैक current affairs के ऊपर क्लिक करना है। आप एक साल या दो साल की सब्सक्रिप्शन जो है वो बाय कर सकते हैं, दोनों का ही प्राइस बहुत कम है। एक बार मेरे कहने से प्राइस जरूर चेक करें, आप खुद हैरान हो जाएंगे कि इतने कम प्राइस पे हम आपको बहुत सी चीज़ें प्रोवाइड कर रहे हैं। तो क्या क्या आपको मिलेगा? आपको मिलेंगे daily current affair. Daily current affair में दोस्तों तीन सेक्शंस होंगे, एक में डिटेल current अफेयर होंगे, एक में question and answer format current affairs होंगे जो कि आपको ई बुक की मदद से मिलेंगे, और एक होगा क्विज जो कि आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर डेली अटेम्प्ट कर सकते हो। ऐसे ही वीकली सेक्शन तैयार किया गया जिसमें आपको दो पीडीएफ्स मिलेंगे, जिसमें एक डिटेल current अफेयर की होगी, एक क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट होगा, लेकिन एक क्विज होगा जो कि हर हफ्ते आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर अटेम्प्ट कर सकते हो। नेक्स्ट होगा मंथली सेक्शन। इसमें चार तरह की पीडीएफ्स मिलेंगी जो कि अलग-अलग तरह से आप यूटिलाइज कर सकते हो, जैसे कि स्टडी पीडीएफ है, ये डिटेल current अफेयर है जिसमें आपको थ्योरेटिकल current अफेयर मिल जाएगा। एक क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में जितने भी current अफेयर डिटेल में मिलेंगे वो क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में इसमें मिल जाएंगे, तो प्रैक्टिस यहाँ से कर सकते हो। बेस्ट हंड्रेड current affairs भी आपको दिए जाएंगे जो कि उस महीने के बेस्ट current affairs होंगे, उसमें हंड्रेड current अफेयर जो है वो क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में आपको दिए जाएंगे। एक पॉकेट पीडीएफ होगी, मतलब जल्दी जल्दी में current affairs को रिवाइज करने के लिए दो लाइन में, तीन लाइन में, तो आप इसका यूज कर सकते हैं। इसी के साथ हम आपको दे रहे हैं टॉपिक वाइज current अफेयर। हम बीस बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की अलग-अलग पीडीएफ आपको प्रोवाइड करेंगे। अगर आप पर्टिकुलर किसी एग्जाम के लिए कुछ टॉपिक्स को रिवाइज करना चाहते हैं, जैसे कि आप इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स को रिवाइज करना चाहते हैं, अवार्ड्स को रिवाइज करना चाहते हैं, तो इस पीडीएफ के थ्रू आप कर सकते हैं। अगर आप बैंकिंग स्टूडेंट है, बैंकिंग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो हम आपको तीन अलग चीज़ें प्रोवाइड करेंगे, जिसमें बैंकिंग एंड इकोनॉमी से रिलेटेड डिटेल current अफेयर, उसी से related question and answer format current affair आपको पीडीएफ में मिल जाएगा, और बैंकिंग एंड इकोनॉमी का क्विज भी आप अटेम्प्ट कर सकते हो, हर महीने हर महीने अटेम्प्ट कर सकते हो हमारी एप्लीकेशन के ऊपर। और अगर जितना भी current अफेयर अभी तक हो चुका है, जैसे मान लो आपका एग्जाम जो है वो थर्टीएथ ऑफ मे को है, तो उनतीस मई तक जितना भी current अफेयर हो चुका है वो सारा का सारा एक ही पीडीएफ से रिवाइज करने के लिए उसी साल का आप एग्जाम पीडीएफ का यूज कर सकते हैं। आपको डिटेल में बजट और इकोनॉमिक सर्वे दिया जाएगा। इसमें आपको दो चीजें मिलेंगी, एक तो डिटेल, एक क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में भी हम आपको बताएंगे कि कौन-कौन से क्वेश्चन बजट और इकोनॉमिक सर्वे से बनाए जा सकते हैं। और अगर आप किसी भी स्टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हम आपको हर स्टेट का, हर यूनियन टेरिटरी का current अफेयर भी अलग से प्रोवाइड करते हैं। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों अलग-अलग नहीं, सिर्फ एक ही सब्सक्रिप्शन में आपको मिलेंगी। सिर्फ आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड करें, क्रैक current affairs के ऊपर क्लिक करके उसको सब्सक्राइब करें, उसके बाद जो है वो आप टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी ले सकते हो, वो मिलेगा आपको अगर आप इस कोड का यूज़ करोगे ए एस एच वन जीरो का। लेकिन किसी भी तरह की क्वेरी है तो इस ईमेल आईडी पे हमें मेल कर सकते हैं, इस नंबर पे हमें कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं।
तो स्टार्ट करते हैं 25 June 2022 का current affairs. लेकिन उससे पहले जितने भी बच्चे यार वीडियो को देख रहे हैं वो वीडियो को लाइक जरूर करेंगे, शेयर करेंगे मैक्सिमम टू मैक्सिमम, और चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लें। और टेलीग्राम चैनल को आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ज्वाइन कर लो, दो फायदे मिलेंगे। एक तो आप डेली क्विज अटेम्प्ट कर सकते हो उसके ऊपर, और आपको डेली की जो इन्फॉर्मेशन है वो भी वहीं पे मिल सकती है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में पहला क्वेश्चन है, according to global liveability index 2022 which city crowned as the world most livable city. Question को थोड़ा सा आसान कर देते हैं कि सबसे रहने योग्य शहर जो है वो पूरे वर्ल्ड में कौन सा है। एक रैंकिंग जारी की गई है जिसमें कई शहरों को जो है वो आंका गया है कि वो रहने योग्य हैं भी या नहीं है। तो एक ग्लोबल लिवेबिलिटी जो इंडेक्स है दोस्तों, एक ऑर्गेनाइजेशन है ई आई यू, उसके द्वारा निकाला जाता है, जिसका मतलब है इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट, और इसने टोटल एक सौ तिहत्तर, वन सेवेंटी थ्री शहरों को आंका है, जिसमें सबसे टॉप पे कौन सा है, वियना है। तो आंसर क्या होगा इसका, ए होगा। वियना जो है वो कैपिटल है किसकी, ऑस्ट्रिया की। और इसने कमबैक किया है क्योंकि आप कह सकते हो कि लास्ट ईयर जो है ये स्थान किसी और शहर ने ले लिया था, लेकिन अब ये स्थान दोबारा से किसके पास आ गया है, वियना के पास आ चुका है। तो आपने याद रखना है सबसे रहने योग्य शहर पूरे वर्ल्ड में वियना है, जो कि कैपिटल है किसकी, ऑस्ट्रिया की। और दूसरा स्थान जो है वो कोपेनहेगन को मिला है, जो कि डेनमार्क की कैपिटल है। और तीसरा स्थान ज्यूरिच को मिला है, जो कि कहाँ पे स्थित है, स्विट्जरलैंड। पहले तीन स्थानों को आपने जरूर याद रखना है। तो वियना ने अपना स्पॉट जो है वो दोबारा से वापस ले लिया है, क्योंकि लास्ट रैंकिंग में अगर आप देखोगे तो ऑकलैंड जो है वो पहले नंबर पे था, न्यूजीलैंड का शहर है, और अब ये थर्टी फोर्थ नंबर प्लेस पे चला गया है कोविड नाइन्टीन की रिस्ट्रिक्शंस के कारण। तो पहले एक नंबर पे था, अब थर्टी फोर्थ नंबर पे आ चुका है। और अगर आप टॉप टेन सिटीज़ को ध्यान से देखोगे तो इसमें छः शहर जो हैं वो कौन से कॉन्टिनेंट से बिलोंग करते हैं, इसमें से छः शहर जो हैं वो यूरोप से बिलोंग करते हैं। ये बहुत ही बड़ी बात है। और पैंडेमिक रिस्ट्रिक्शंस के कारण जो है वो दो हज़ार इक्कीस में वियना का स्थान जो है वो ट्वेल्थ था, लेकिन अब जो है ये पहली पोजीशन पे आ चुका है। इससे पहले पहली पोजीशन वियना को दो हज़ार अठारह में भी मिल चुकी है और दो हज़ार उन्नीस में भी मिल चुकी है। और जब से ये इंडेक्स आप कह सकते हो कि स्टार्ट किया गया है, तब से सबसे ज़्यादा रहने योग्य शहर का जो खिताब है वो किसको दिया गया है, मेलबोर्न शहर को दिया गया है। लेकिन दो हज़ार अठारह में, दो हज़ार अठारह में किसने रिप्लेस किया, वियना ने रिप्लेस कर दिया दिया था। दो हज़ार उन्नीस में फिर वियना आ गया, फिर दो हज़ार बीस वाली रैंकिंग के अंदर जो है वो वियना अपना स्थान छोड़ देता है, क्योंकि एक साल रैंकिंग नहीं भी आई थी कोविड के कारण। फिर जो है वो मेलबोर्न शहर जो है वो पहले पे आता है। तो इसका मतलब सात बार जो है वो मेलबर्न पहले पे आया है, तीन बार जो है वो ऑस्ट्रिया पहले नंबर पे आया है, और एक बार जो है वो ऑकलैंड पहले पे आया है। तो ये चीजें आपने याद रखनी है। वियना जो कि दानुबे रिवर के पास जो है वो बना हुआ है, उसका जो नंबर है वो 99.1 है, मतलब कह सकते हो जो स्कोर है 100 में से वो 99.1 है। लेकिन कुछ शहरों को इसमें आंका नहीं गया है, जैसे आप कह सकते हो कीव शहर को इसके अंदर नहीं आंका गया है, क्योंकि यूक्रेन के ऊपर अटैक किया हुआ है रशिया ने, तो जिसके कारण इसको नहीं आंका गया है।
और कई शहरों के जो रैंक है वो बहुत ही नीचे चले गए हैं, जैसे कि मॉस्को हो गया, सेंट पीटर्सबर्ग हो गया रशिया के, इसलिए भी क्योंकि वहाँ पे जो है वो वेस्टर्न सैंक्शंस लगी हुई हैं, कुछ आप कह सकते हो रिस्ट्रिक्शंस लगाई हुई हैं बाकी कंट्रीज़ ने, जिसके कारण इनका रैंक जो है वो बहुत नीचे है। तो इस सही तरह से जो शहर हैं वो नहीं आके गए हैं, लेकिन कई शहरों को इसमें नहीं भी लिया गया है। तो आपने याद रखना है ये यूरोपियन यूनियन का, या यूरोपियन यूनियन तो नहीं कह सकते, आप ये कह सकते हो कि इसको इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट की तरफ से जो है वो पब्लिश किया जाता है और इसके अंदर बहुत से शहरों को आंका जाता है। हमने बताया था 173 शहरों को इसमें आंका जाता है, जिसमें 30 कई अलग अलग क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव करैक्टरिस्टिक्स देखे जाते हैं, लेकिन ये पांच मुद्दों पे इनकी जो आप कह सकते हो लिस्ट है वो तैयार की जाती है, जैसे कि इंफ्रास्ट्रक्चर है, जैसे कि स्टेबिलिटी है या नहीं है, हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ कैसी हैं, एजुकेशन कैसा है, कल्चर और एनवायरनमेंट जो है वो कैसा है। तो इसके अकॉर्डिंग जो है इनको आंका जाता है। तो पहले नंबर पे वियना। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। अगला क्वेश्चन है वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेक्शन में, लेकिन वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे मैक्सिमम टू मैक्सिमम और चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लें। लेकिन दोस्तों साथ ही साथ अपने टेलीग्राम ग्रुप को डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ज्वाइन कर लेना है। अगले क्वेश्चन है हमारे पास, कौन सा बैंक ऐसा है जिसने एक डिजिटल प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है जिसका नाम है कैंपस पावर, ताकि जो स्टूडेंट इकोसिस्टम है उसको अच्छा किया जा सके। खास करके ये स्टूडेंट्स के लिए लॉन्च किया गया है और इसका मेन मकसद यही है कि जो बच्चे हायर एजुकेशन करना चाहते हैं, चाहे वो इंडिया में चाहे कहीं बाहर एजुकेशन करना चाहते हैं हायर एजुकेशन के लिए, तो जो भी उनकी ज़रूरत है वो इस प्लेटफॉर्म के ऊपर आपको मिलेगी। और ये दोस्तों स्टार्ट किया है किसने? आईसीआईसीआई बैंक ने। आंसर क्या होगा? डी होगा। बैंकिंग स्टूडेंट्स के लिए तो ये क्वेश्चन जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट में भी आप कंसीडर कर सकते हो। तो आईसीआईसीआई बैंक ने कैंपस पावर नाम से एक स्टूडेंट इकोसिस्टम प्लेटफॉर्म जो है वो स्टार्ट किया है। तो इसमें बच्चों की जो भी ज़रूरतें हैं वो सारी की सारी ध्यान में रखते हुए इस प्लेटफॉर्म को स्टार्ट किया। मतलब हर तरह की सहूलत जो है वो आपको मिलेगी, इवन ओनली बच्चों को नहीं, पेरेंट्स को भी। अगर कोई फैसिलिटी चाहिए, जैसे एजुकेशन लोन चाहिए, या वो आगे किस तरह की जो है वो फैसिलिटीज़ इंजॉय कर सकते हैं वहाँ पे, हेल्थ का, एजुकेशन का, ये सारी चीज़ें जो हैं वो एक ही प्लेटफॉर्म पे आप जान सकते हो। मतलब ऐसे नहीं कि ओनली बैंकिंग फैसिलिटीज़ ही मिलेंगी, हर तरह की सपोर्ट जो है वहाँ से बैंक की तरफ से प्रोवाइड की जाएगी। और कितना पैसा जो है वो यहाँ से आप वहाँ भेज सकते हो, वहाँ से यहाँ आएगा, ये सारी फैसिलिटीज़ जो है वो आईसीआईसीआई एक इकोसिस्टम के थ्रू प्रोवाइड कर रहा है। और ये सिर्फ आईसीआईसीआई कस्टमर्स के लिए ही नहीं है, ये जो और बैंक के कस्टमर्स हैं वो भी इसको यूज़ कर सकते हैं। तो इसका मतलब इसमें फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स तो मिलेंगे ही मिलेंगे साथ में, क्योंकि बैंक स्टार्ट कर रहा है, लेकिन इसमें आप बाहर अकाउंट खुलवा सकते हो, एजुकेशन लोन ले सकते हो, इवन कौन से टैक्स बेनिफिट आपको मिलेंगे, फॉरेन एक्सचेंज सॉल्यूशंस कैसे हैं, पेमेंट सॉल्यूशंस अगर आपने बाहर पैसा भेजना है, बाहर से मंगवाना है, लोन और इन्वेस्टमेंट जो है वो क्या हो सकती है। तो इस प्लेटफॉर्म के अंदर जो है वो आप कह सकते हो वैल्यू एडेड सर्विसेज प्रोवाइड की गई हैं कि इंडिया और फॉरेन में, जैसे कि कनाडा में, यूके में, जर्मनी में, यूएसए में, ऑस्ट्रेलिया में एजुकेशन करते हो तो क्या क्या बेनिफिट्स जो है वो आपको मिल सकते हैं। तो ये स्टूडेंट्स को भी लाभ देगा, ये पेरेंट्स को भी लाभ देगा और इंस्टीट्यूट्स को भी लाभ देगा, क्योंकि सारे के सारे एक ही प्लेटफॉर्म के ऊपर जुड़े होंगे।
और एक खास बात है कि इस इकोसिस्टम को लेके एक अलग ब्रांच जो है वो ओपन की गई है और आईसीआईसीआई के ऐसी स्टूडेंट इकोसिस्टम की पहली ब्रांच जो ओपन की गई है आईआईटी कानपुर में दोस्तों इसको ओपन किया गया है और सात और जो है वो इसमें खोली जाएंगी। और खास करके इसका नाम ही ऐसे रखा गया कैंपस पावर, तो ये संभावना है जो अगली सात खुलेंगी वो भी किसी ना किसी एक अच्छे कैंपस में इसको खोला जाएगा। तो आईसीआईसीआई बैंक के बारे में याद रखना है, 1994 में इसकी स्थापना की गई थी। इसका हेडक्वार्टर जो है वो मुंबई में है और एमडी और सीईओ हैं संदीप बख्शी जी और इसकी टैगलाइन है ख्याल आपका। इसी के साथ आते हैं अगला क्वेश्चन, कौन सी कंट्री ने एक सैटेलाइट सीरीज जो है वो लॉन्च की है याओगन 35 के नाम से? तो इसमें नाम ही दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट, एक सिंपल सा क्वेश्चन है, स्टैटिक है, स्लाइड से याद रखें। ये सेकंड बैच है इस सैटेलाइट का और इसमें तीन नई रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट्स को लॉन्च किया गया है जिसका नाम है याओगन 35 और ये किसने लॉन्च की है? चाइना ने। तो आंसर क्या होगा इसका? सी होगा। तो आप देख सकते हो थ्री याओगन 35 सैटेलाइट, ये दूसरा बैच था, लेकिन इसका पहला बैच जो है वो तीन का वो नवंबर 2021 में लॉन्च किया गया था। और इस सैटेलाइट का मेन काम जो यही होगा कि जितने भी साइंस एक्सपेरिमेंट्स हैं उनके अंदर ये आगे जाके सहायता कर सके, लैंड रिसोर्सेज का सर्वे कर सके, एग्रीकल्चर जो यील्ड होना है, कितनी पैदावार होगी उसके बारे में एस्टिमेशन लगा सके, कल को कोई डिजास्टर आ रहा है उसको रोकना है उसके बारे में जानकारी जो है ये रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट्स जो है वो प्रोवाइड करेंगे। ये फोर ट्वेंटी फोर्थ नंबर का जो है वो long series carrier rocket launch था चाइना का, और चाइना के जो प्रेसिडेंट है वो शी जिनपिंग है और चाइना की कैपिटल जो है वो बीजिंग है। इसी के साथ आते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। Which of the following bank is collaborated with the government of India to create integrated pensioners portal? तो एक पेंशनर्स के लिए जो आप कह सकते हो कि पेंशन लेंगे रिटायरमेंट के बाद जो है वो सैलरी लेंगे या उनको कौन-कौन से बेनिफिट्स मिलेंगे, उसके लिए एक पोर्टल जो है वो लॉन्च किया गया है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से इसको लॉन्च किया गया है और किसके कौन से बैंक के साथ जो है वो मिलकर लॉन्च किया गया, तो एसबीआई आंसर होगा, आंसर होगा ए। तो आप कह सकते हो सीमलेस सर्विसेज, बिना किसी रुकावट के सर्विसेज जो हैं वो मिल सके पेंशनर्स को और वो अपने रिटायरमेंट के बाद जो है वो अच्छी लाइफ जी सकें। तो department of pension and pensioners welfare जो कि ministry of personnel, public grievance और पेंशन्स के अंडर आता है, तो उन्होंने एक टाई अप किया है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के साथ ताकि एक इंटीग्रेटेड पेंशनर्स पोर्टल जो है वो दोनों मिलके स्टार्ट कर सकें। तो इसका फायदा जो है वो पेंशनर्स को जरूर मिलेगा क्योंकि ये एक ऐसा पहला अवेयरनेस प्रोग्राम है जो कि सेंट्रल पेंशन प्रोसेसिंग सेंटर्स के अंदर चलाया जाएगा, फील्ड फंक्शनरीज के लिए चलाया जाएगा जिसमें बैंक्स के प्रोफेशनल्स होंगे और उनको पेंशन रिलेटेड काम जो है वो दिया जाएगा बैंक के अंदर, तो उनको यहाँ पे आप कह सकते हो अलग-अलग तरह की नॉलेज प्रोवाइड की जाएगी। तो एसबीआई के फील्ड ऑफिशियल्स को इसमें ट्रेन किया जाएगा, उनके लिए सेशंस ऑर्गेनाइज किए जाएंगे पेंशन पॉलिसी के ऊपर ताकि मैक्सिमम टू मैक्सिमम पेंशन्स जो हैं वो जो सेंट्रल गवर्नमेंट के पेंशनर्स हैं उनको एसबीआई जो है वो क्या कर सके, लाभ दे सके, उनको अलग-अलग तरह के बेनिफिट्स प्रोवाइड कर सके और साथ में उनको नॉलेज भी प्रोवाइड कर सके। और एसबीआई जो है वो ये पेंशन्स उनको इस पोर्टल के अंदर भी जो है वो प्रोवाइड करेगा, इससे डिजिटलाइजेशन भी बढ़ेगी।
और एसबीआई के साथ इस तरह के चार और अवेयरनेस प्रोग्राम जो हैं वो कंडक्ट किए जाएंगे और ये किए जाएंगे department of pension and pensioners welfare की तरफ से। और एसबीआई के बारे में याद रखना है, एसबीआई के जो चेयरमैन हैं वो दिनेश कुमार खरा जी हैं, मैनेजिंग डायरेक्टर इनके चार हैं। और आप कह सकते हो कि इसका जो एसबीआई का गठन किया गया था वो 1955 में किया गया था। एसबीआई का एक्ट है 1955 और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई के अंदर। तो सिंपल याद रखना है कि पेंशनर्स को अच्छी से अच्छी जो है फैसिलिटी मिले, उसके लिए एक पोर्टल की शुरुआत की गई है एसबीआई के साथ मिलके, और साथ में जो एसबीआई के ऑफिशियल्स हैं उनको इसमें अवेयरनेस भी प्रोवाइड की जाएगी कि पेंशनर्स को किस तरह से हम जो है वो अच्छी सेवाएं दे सकते हैं। अगला आते हैं, कौन सा पोर्टल जो है वो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने लॉन्च किया है, क्योंकि रिसेंटली उन्होंने वाणिज्य भवन का उद्घाटन किया है। तो prime minister of India Narendra Modi ji ने एक नया जो है वो ministry of commerce and industry का एक ब्लॉक जो है वो उद्घाटन में लिया है और वो उद्घाटन किया है वाणिज्य भवन का। लेकिन साथ ही साथ उन्होंने एक नया पोर्टल जो है वो शुरुआत किया जिसका नाम है निर्यात। तो आपको पता होगा यार, निर्यात का मतलब क्या होता है, एक आयात होता है, एक निर्यात होता है। तो निर्यात का मतलब है, निर्यात भी कह सकते हो आप इसको, national import export record for yearly analysis of trade. तो इस पोर्टल के ऊपर जितना भी ट्रेड होता है, चाहे वो हम बाहर भेज रहे हैं चाहे बाहर से मंगवा रहे हैं, तो ये सारा डेटा जो है वो आपको एक ही जगह पे मिल जाएगा। तो निर्यात का मतलब है national import export record for yearly analysis of trade. तो ये एक वन स्टॉप सोल्यूशन होगा स्टेक होल्डर्स के लिए, ये जानने के लिए कि इंडिया का फॉरेन ट्रेड जो है वो कितना है, कितना एक्सपोर्ट किया है, कितना इंपोर्ट जो है वो हुआ है। लेकिन ये बिल्डिंग भी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि ये बिल्डिंग जो है वो 226 करोड़ रुपए में जो है वो लगभग इतने में तैयार की गई है। और इसके अंदर दो ऑफिस जो हैं वो बेसिकली बनाए गए हैं। एक तो डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स का जो डिपार्टमेंट अलग किया गया, एक department for promotion industry and internal trade जो है वो दोनों दो नए ऑफिस जो है वो उनके बनाए गए हैं। और साथ ही साथ जो है ये जो इंफॉर्मेशन आपको ये पोर्टल प्रोवाइड करेगा ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होगी, क्योंकि इसमें हर तरह की कमोडिटी को ऐड किया गया है और इसमें 30 कमोडिटी ग्रुप जो हैं वो स्पेशली दिखाए गए हैं जो कि 200 कंट्रीज के साथ हम ट्रेड करते हैं। और इससे क्या होगा, जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं, जो स्टेट्स हैं वो भी देख सकती हैं और अपने आप को सेंटर के साथ मिलके और भी हम एक्सपोर्ट को बढ़ा सकते हैं। और 2021 में अगर हम देखें स्पेशली, क्योंकि डाटा हमारे पास है कि इंडिया का एक्सपोर्ट जो है वो कितना रहा, वो 670 बिलियन डॉलर रहा, 670 बिलियन डॉलर, मतलब आप कह सकते हो लगभग 50 लाख करोड़ रुपए जो है वो हमारा एक्सपोर्ट रहा है। और ministry of commerce and industry, क्योंकि उनके ये दो ब्लॉक्स हैं वाणिज्य भवन के, वो उद्घाटन में लिए गए। और यूनियन मिनिस्टर हैं पीयूष गोयल जी, जिनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है महाराष्ट्र, करंटली मेंबर हैं राज्यसभा के। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, किसको अपॉइंट किया गया है मेंबर एक एडवाइजरी कमेटी का दो ऑर्गेनाइजेशंस का आरबीआई की तरफ से? और ये दो ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं वो कौन सी हैं? ये हैं सरई इंफ्रास्ट्रक्चर Sarai infrastructure and finance limited, एक है सरई सरई इक्विपमेंट फाइनेंस लिमिटेड। तो दोनों का इंसॉल्वेंसी प्रोसेस जो है वो चल रहा है, किस तरह से जो है वो इनको इंसॉल्वेंट किया जाएगा, किस तरह से ये पूरा का पूरा पैसा जो है वो यहाँ से बरामद किया जाएगा, क्योंकि एक तरह से बैंकरप्ट जो है वो कंपनीज हैं, तो एक एडवाइजरी कमेटी का गठन जो है वो करना था, तो इसलिए यहाँ पे जो एडवाइजरी कमेटी के मेंबर बनाए गए हैं वो वेंकट नागेश्वर बनाए गए हैं। तो आंसर क्या होगा, ए होगा। तो एक स्टैटिक क्वेश्चन है, लेकिन ये क्वेश्चन सिर्फ बैंक के स्टूडेंट्स के लिए हैं। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने जो वेंकट नागेश्वर जी हैं, उन जो कि फॉर्मर डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर जो है वो एसबीआई के रह चुके हैं, उनको एज ए मेंबर अपॉइंट किया गया है advisory committee of the Sarai infrastructure finance limited और सरई इक्विपमेंट फाइनेंस लिमिटेड का 22 जून 2022 से। इससे पहले आर सुब्रमण्य कुमार जो है वो managing director and CEO Indian Overseas Bank के वो थे, लेकिन अब उनकी जगह पे ये आएंगे। तो 2021 में, अक्टूबर 2021 में ही आरबीआई ने एक एप्लीकेशन फाइल की थी कि इन दोनों कंपनीज का, एसआईएफएल का और एससीएफएल का, जो कि कलकत्ता बेंच में नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल के अंडर किया गया था, कि इनका इंसॉल्वेंसी रेजोल्यूशन प्रोसेस जो है वो स्टार्ट होना चाहिए। तो याद रखना एक सिंपल क्वेश्चन है बैंकिंग स्टूडेंट्स के लिए। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। एक नया स्पाइडर स्पीशीज मिला है, एक नई स्पाइडर की प्रजाति मिली है और वो मिली है थार डेजर्ट राजस्थान में। उसका नाम जो है वो आपने बताना है। उसका नाम है दोस्तों स्यूडोमोग्रस सुद्दी। तो याद रखना है, आंसर क्या होगा, सी होगा। ये एक जंपिंग स्पाइडर है, आप यहाँ पे देख सकते हो, बहुत ही खूबसूरत, और इसका नाम है स्यूडोमोर्गरस सुद्दी, और इसलिए इसका नाम रखा गया है सुद्दी क्योंकि ये एक नई स्पीशीज जो है वो मलयाली मलयाली अरैक्नोलॉजिस्ट सुद्दी कुमार एवी के नाम से मिली है। मतलब आप कह सकते हो कि उनके नाम से इनका नाम जो है वो रखा गया। तो याद रखने के लिए ये कह सकते हो कि इन्होंने उसको ढूंढा है। तो ये इनका कंट्रीब्यूशन है इंडियन अर्कैनोलॉजी के अंदर, जिसके कारण जो है वो इनके नाम से इसका नाम जो है वो रखा गया है। और ये चार एम एम लॉन्ग स्पाइडर, इसके डार्क ब्राउन कलर्ड हेड है और आप कह सकते हो स्मॉल वाइट हेयर्स हैं और ब्लैक आई जो है इसका रीजन जो है वो आई के आसपास का वो ब्लैक है। और ये बहुत ही फेमस अर्कैनोलॉजिस्ट हैं सुद्दी कुमार जी, क्योंकि इन्होंने 200 से ज़्यादा रिसर्च आर्टिकल जो है वो लिखे हैं और इन्होंने कई स्पाइडर स्पीशीज़ या कई स्पाइडर डाइवर्सिटीज़ जो है वो इंटरनेशनल और नेशनल लेवल पे जो है वो बताई हैं। तो इसलिए इनको सम्मान जो है वो दिया गया है। लेकिन याद रखना है थार डेजर्ट ऑफ राजस्थान में ये पाई गई हैं, नाम है इसका स्यूडोमॉर्गरस सुद्दी। अगला क्वेश्चन आते हैं, कौन सी इंश्योरेंस कंपनी ने एक स्कीम लॉन्च की है, Dhan Sanchay saving scheme. Again important तो ज़्यादा नहीं है, लेकिन आपने स्कीम का जो है वो थोड़ा सा नाम याद रखना है, धन संचय। धन संचय नाम से पता लग रहा है कि धन को हमने आगे और बढ़ाना है, तो ये स्कीम लॉन्च की है लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन की तरफ से। तो एलआईसी ने धन संचय सेविंग स्कीम को स्टार्ट किया, जो कि एक इंडिविजुअल स्कीम है, सेविंग लाइफ इंश्योरेंस प्लान है, जो कि गारंटेड इनकम बेनिफिट जो है वो प्रोवाइड कर रहा है और टर्मिनल बेनिफिट भी जो है वो प्रोवाइड कर रहा है, मतलब लाइफ बेनिफिट भी जो है वो आपको मिल रहा है, यहाँ पे लाइफ प्रोटेक्शन भी आपको मिल रही है, जैसी मेजोरिटी स्कीम की होगी।
तो आप यहाँ भी देख सकते हैं कि इस प्लान के अंदर जो है वो मिनिमम पाँच साल का जो है धन संचय प्लान जो है वो लॉन्च किया गया और मैक्सिमम पंद्रह साल के लिए आप कर सकते हो, जो भी ऑप्शन आप चूज करना चाहो। और इस प्लान के अंदर फाइनेंशियल सपोर्ट जो है वो फैमिली को मिलेगी अगर अनफॉर्चुनेट डेथ जो है वो हो जाती है मेन मेंबर की। और इसमें साथ ही साथ जो है वो आपको कंपनसेशन लमसम भी मिलेगा जो कि पाँच साल के अंदर अंदर आप इंस्टॉलमेंट में भी ले सकते हैं और लमसम भी आप अमाउंट ले सकते हैं। चार तरह के इसमें जो है वो प्लान जो है वो एलआईसी ने डिसाइड किए हैं और ये ऑफलाइन मोड में भी खरीदी जा सकती है, एलआईसी के एजेंट से खरीद सकते हो आप, एलआईसी की वेबसाइट से खरीद सकते हो। और इवन इसमें ध्यान रखा गया है कि आपको इसको इसको प्लेज करके जो है वो आपको लोन भी मिल सके, तो ये भी साथ में जो है बेनिफिट आपको मिलेगा। तो याद रखना है एलआईसी का धन संचय प्लान जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपको, खास करके जो इंश्योरेंस एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए मैं इस क्वेश्चन को कवर कर रहा हूँ। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। बीएलएस इंटरनेशनल सर्विसेज ने एक एग्रीमेंट साइन किया है एक स्टेट गवर्नमेंट के साथ कि उनके जो रजिस्ट्रेशन ऑफिसेज हैं और साथ में जो और ऑफिसेज हैं उनको कंप्यूटराइज किया जाएगा, उसमें ई गवर्नेंस को ध्यान में रख के उनको मॉडर्न बनाया जाएगा, उनको डिजिटाइज किया जाएगा। तो बीएलएस इंटरनेशनल सर्विसेज जो है वो दोस्तों एक न्यू दिल्ली बेस्ड कंपनी है जो कि काम ही ये करती है कि जो भी उनके सर्विसेज पार्टनर हैं लाइक गवर्नमेंट्स हैं, सिटीजन्स हैं या कोई भी है, उनको टेक इनेबल्ड सर्विसेज प्रोवाइड करना। और ये इन्होंने टाई अप किया है वेस्ट बंगाल के साथ, तो आंसर क्या होगा, डी होगा। इन्होंने ये एग्रीमेंट वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट के साथ साइन किया है, खास करके जो गवर्नमेंट के ई गवर्नेंस रजिस्ट्रेशन ऑफिसेज हैं उनको पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत जो है वो बेहतर किया जाएगा। तो कंपनी जो है वो कुछ आप कह सकते हो कि ऑफिसेज को प्रोक्योर करेगी, इंस्टॉल करेगी, उसमें 81 ऑफिसेज को प्रोक्योर करके उसमें एक अच्छे कंप्यूटराइज सिस्टम को इंस्टॉल करेगी। इसमें चाहे मैन पावर से रिलेटेड हो, मैनेज करने की प्रॉब्लम हो, मेंटेनेंस हो, ये सारा का सारा काम जो है ये बीएलएस इंटरनेशनल करेगा और ये पाँच साल के लिए एग्रीमेंट किया गया है। तो सिंपल वर्ड्स में आप कह सकते हो कि वेस्ट बंगाल के जो रजिस्ट्रेशन ऑफिस हैं उनको डिजिटाइज करने का काम बीएलएस इंटरनेशनल सर्विस करेगा अगले पाँच साल तक। और बीएलएस इंटरनेशनल जो है एक बहुत ही बड़ी जो है वो कंसल्टेंसी कंपनी तो है ही, साथ में ये आप कह सकते हो कि टेक इनेबल्ड सर्विसेज प्रोवाइड करने वाली भी कंपनी है। वो चाहे आप कह सकते हो ई वीज़ा हो, रिटेल सर्विसेज हो, सिटीजन सेंट्रिक हो, ई गवर्नेंस हो, बायोमेट्रिक हो, ये सारी सेवाएं ये प्रदान कर सकते हैं। इसके मैनेजिंग डायरेक्टर जो है वो निखिल गुप्ता जी हैं और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, न्यू दिल्ली। इसी के साथ आते हैं अगला क्वेश्चन और अगला आप पिक्चर से करोगे, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं कहूँगा लेकिन फिर भी आपने याद रखना है। एक है हमारे पास खुवस्को लेक जो कि कहाँ पे स्थित है, मंगोलिया में, ये यूनेस्को के बायोस्फीयर रिजर्व में शामिल की गई है। तो रिसेंटली दोस्तों थर्टी फोर्थ सेशन जो है वो इंटरनेशनल कोऑर्डिनेटिंग काउंसिल आईसीसी, जो कि किसकी है ये कमेटी, ये है मैन एंड बायोस्फीयर, जिसको कहते हैं मैप प्रोग्राम यूनेस्को का, जिसमें पूरे वर्ल्ड में जो है वो अलग अलग एरियाज को हम बायोस्फीयर रिजर्व डिक्लेयर करते हैं और नेचर को प्रोटेक्ट करने की कोशिश करते हैं। तो थर्टी फोर्थ सेशन हुआ है इंटरनेशनल कोऑर्डिनेटिंग काउंसिल का मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम का, जो कि यूनेस्को के हेडक्वार्टर में हुआ, कहाँ पे, पेरिस के अंदर, तेरह से लेकर सत्रह जून के अंदर। और आप कह सकते हो ग्यारह नए, ग्यारह नए बायोस्फीयर रिजर्व डिक्लेयर किए गए हैं जो कि नौ अलग अलग कंट्री से बिलोंग करते हैं और ये यूनेस्को का जो वर्ल्ड नेटवर्क है बायोस्फीयर रिजर्व वो बढ़ चुका है। तो इन ग्यारह नई साइट्स को ऐड करने के बाद अब 738 बायोस्फीयर रिजर्व टोटल हो गए हैं जो कि एक सौ चौंतीस मतलब 134 कंट्री से बिलोंग करते हैं और इसमें 22 ट्रांस बाउंड्री साइट्स भी हैं, मतलब दो कंट्रीज के बीच में शेयर भी हो रही हैं। तो इसमें तीन कंट्री जो है वो पहली बार आई हैं, एक तो चैड, एक जॉर्जिया, एक जाम्बिया। ये तीन कंट्री जो हैं वो इस नेटवर्क में पहली बार शामिल की गई हैं। लेकिन दोस्तों इस क्वेश्चन को हम क्यों कवर कर रहे हैं, क्योंकि इसमें एक भी साइट इंडिया की नहीं है तो पूछने के चांसेस तो कम हैं ही हैं, लेकिन साथ में याद रखना इस प्रोग्राम को, MAP programme, man and biosphere programme, जो कि 1971 में लॉन्च किया गया था। इसका मकसद ही ये था कि हम अलग अलग साइट्स को इंटरनेशनल रिकॉग्नाइजेशन प्रोवाइड कर सकें और इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट करके रख सकें। तो इसका मेन मकसद यही है कि लोगों का और इन्वायरमेंट का रिलेशन बना के रखें और इन्वायरमेंट को स्वच्छ रखें। और इसमें दोस्तों 34 मेंबर्स होते हैं जो कि हर दो साल के बाद यूनेस्को की कॉन्फ्रेंस के अंदर इलेक्ट किए जाते हैं। अब आते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन के ऊपर जो कि है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेक्शन, लेकिन वीडियो को लाइक करना है, शेयर करें मैक्सिमम टू मैक्सिमम और चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लें। लेकिन दोस्तों साथ ही साथ आपने टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेना है ताकि हर तरह की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। क्वेश्चन है, ब्लूमबर्ग एनईएफ की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग इंडिया को और कितनी इन्वेस्टमेंट चाहिए ताकि 2030 का जो विंड और सोलर कैपेसिटी गोल है उसको पूरा कर सके। सिंपल क्वेश्चन हो गया, स्टैटिक हो गया। तो टारगेट है कि 500 गीगावाट जो है वो 2030 तक जो है वो विंड और सोलर कैपेसिटी से पूरा हो सके, नॉन फॉसिल पावर से जो है वो पूरा हो सके। तो इसके लिए स्पेशली कहा गया है कि 223 बिलियन डॉलर जो है वो इंडिया को और इन्वेस्ट करने होंगे, ये ब्लूमबर्ग एनईएफ की रिपोर्ट जो है वो कहती है। और इसने ये कहा है कि आने वाले आठ सालों के अंदर अगर ऐसा करेंगे तो हम इन टारगेट्स को अचीव कर सकते हैं। तो 2030 तक इंडिया का जो मेन एम है वो यही है कि 50 परसेंट इलेक्ट्रिसिटी की डिमांड हम रिन्यूएबल एनर्जी से पैदा कर सकें और इस टारगेट को पूरा करने के लिए फंडिंग को रिन्यूएबल कैपेसिटी को बढ़ाना होगा। और इंडिया स्पेशली ट्वेंटी सिक्स्थ सीओपी में कह के आया है, जिसमें आप कह सकते हो ग्लासगो स्कॉटलैंड में हुई थी, कि वो 45 परसेंट जो है वो कार्बन एमिशन 2030 तक कम कर देंगे और आप कह सकते हो 2070 तक हम जो है वो नेट कार्बन एमिशन के ऊपर आ जाएंगे, नेट जीरो कार्बन एमिशन के ऊपर आ जाएंगे। और 2021 में जो है ये 165 गीगावाट तक जो हम जीरो कार्बन जनरेशन प्रोग्राम तक इंस्टॉल कर चुके हैं, मतलब इतना रिन्यूएबल एनर्जी जो हम विकसित कर चुके हैं। तो एक सिंपल क्वेश्चन है, चाहे आप इसको स्लाइड से ही याद रख सकते हैं। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों, कौन सी कंपनी ने जो है वो price guarantee insurance scheme launch की है चिली फार्मर्स के लिए? तो एक फिर से इंपॉर्टेंट हो जाता है, मिर्ची की जो फार्मिंग करते हैं तो प्राइस गारंटी इंश्योरेंस स्कीम जो है वो लॉन्च की गई है। ये किया गया है सिंजेंटा या सिंजेंटा इंडिया की तरफ से। सिंजेंटा इंडिया जो है वो एक एग्री टेक्नोलॉजी कंपनी है, खास करके वेजिटेबल सीड डिवीजन जो है ये प्रोवाइड करती है। और इनका मेन काम जो है वो यही है कि फार्मर्स को अच्छे से अच्छे जो है फसल का दाम जो है वो किसी तरह से मिल सके। तो सिंजेंटा इंडिया ने ये प्राइस गारंटी इंश्योरेंस स्कीम जो है वो लॉन्च की है। ये एक बहुत ही अच्छी स्कीम है, ये लॉन्च की है agriculture insurance company of India के साथ मिलके।
और इसका मेन मकसद यही था कि क्रॉप प्रोटेक्शन के ऊपर काम किया जा सके, जो मार्केट में प्राइसेस बढ़ कम रहे हैं तो उसको जो है वो काबू किया जा सके। काबू का मतलब है कि अगर मान लो सौ रुपये आपको कोई चीज़ मिल रही है केजी जब आपने लगाई थी, लेकिन जब आपकी फसल पैदा हुई तो वो अस्सी रुपये ही रह गई, तो इसका मतलब क्या है, बीस रुपये का आपको यहाँ पे लॉस है क्योंकि आपने लगाया था इसके इस भाव के अकॉर्डिंग, लेकिन जो है वो अब इतना भाव है, तो इसका मतलब क्या होगा, आपको बीस रुपये का लॉस जो है वो ये एग्रीकल्चर इंश्योरेंस कंपनी प्रोवाइड करेगी। तो जितना भी मार्केट में रेट फ्लक्चुएट हो रहा है उसमें जो डिफरेंस है वो आपको जो है वो agriculture insurance company of India provide करेगी। ऐसे ये पहला इनिशिएटिव है जो मार्केट के प्राइस फ्लक्चुएशन के बेस पे आपको इंश्योरेंस देगा। अदरवाइज नेचुरल क्लैमिटीज में मिलता था, बारिश हो जाती तो सरकार दे देती थी, लेकिन ये एग्रीमेंट जो है इसका मतलब गारंटी प्रोवाइड करता है कि फेयर प्राइस जो है वो चिली ग्रोअर्स को मिलेगा, जो छोटे फार्मर्स हैं उनको दिया जाएगा, ताकि जो मार्केट प्राइस फ्लक्चुएशन हो रही है उसके अंदर जो है वो किसानों को नुकसान ना हो। इससे उनकी इनकम जो है वो सिक्योर हो जाएगी, कितने पैसे तो मिलेंगे मिलेंगे, और वो अपनी प्रेफर्ड क्रॉप के अकॉर्डिंग जो है वो आप कह सकते हो कि उनको शिफ्ट होने की जरूरत नहीं। अगर वो मिर्ची कर रहे हैं तो मिर्ची ही करेंगे, ऐसे नहीं कि कोई और फसल जो है वो उनको करनी पड़ेगी। तो इसलिए ये बहुत ही फायदेमंद है जो खास करके जो चिली फार्मिंग करते हैं। इसी के साथ आते हैं अगला क्वेश्चन। अगला है गरीब कल्याण रोजगार अभियान जो है वो रिसेंटली न्यूज़ में था। ये कौन से ईयर में स्टार्ट किया गया था? ये दोस्तों कोविड नाइन्टीन के टाइम पीरियड पे स्टार्ट किया गया था, इसको दो साल हो चुके हैं, दो हज़ार बीस में इसको स्टार्ट किया गया था, तो इसकी सेकंड एनिवर्सरी जो है वो हम सेलिब्रेट कर रहे हैं। स्कीम का मेन मकसद यही था कि इमीडिएट एम्प्लॉयमेंट जो है वो लोगों को प्रोवाइड करनी है या माइग्रेंट वर्कर्स को हमने कई अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करनी है ताकि वो काम जो है कोविड के टाइम पीरियड पे भी कर सकें। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने स्कीम को लॉन्च किया था दो हज़ार बीस में, एक सौ पच्चीस दिन के लिए स्पेशली इसको लॉन्च किया गया था स्टार्टिंग में, और पचास हज़ार करोड़ रुपए जो है वो सरकार ने कहा था हम इसके अंदर डालेंगे ताकि एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ जो है वो बढ़ सके और उनको जीने के लिए एक नया साधन मिल सके कोविड के टाइम पीरियड पे। और मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट जो है वो इसकी मेन नोडल मिनिस्ट्री रही है, और आप कह सकते हो यूनियन मिनिस्टर इसके हैं गिरिराज जी, जिनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है बेगूसराय। इसी के साथ आते हैं अगला सेक्शन जो कि है वन लाइनर इंपॉर्टेंट पॉइंट, जिसमें पहला पॉइंट है चौरानवे परसेंट जो डोमेस्टिक वर्कर्स हैं, workers lack comprehensive social security. ILO की एक रिपोर्ट है, तो जस्ट इसको एक डाटा को रीड करना आपने और कुछ नहीं करना। वर्ल्ड बैंक ने पाँच सौ बासठ मिलियन डॉलर जो है वो फंड किया तीन प्रोजेक्ट्स को इंडिया के अंदर। तो इसमें कोई तीन प्रोजेक्ट आपने याद नहीं रखने, सिर्फ ये याद रखना है कि कितने पैसे जो है वो दिए हैं। दिल्ली और यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम ने जो है वो एक ऑक्सीजन प्लांट जो है वो सेटअप किया है साढ़े सात सौ बेड हॉस्पिटल के लिए, जो कि है गोविंद वल्लभ पंत हॉस्पिटल दिल्ली के अंदर। तो आप कह सकते हो दोनों ने मिलकर जो है इस ऑक्सीजन प्लांट की शुरुआत की है ताकि किसी भी तरह की ऑक्सीजन की प्रॉब्लम जो है वो खास करके इस हॉस्पिटल और दिल्ली में ना आ सके। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने वाणिज्य भवन का उद्घाटन किया है और साथ में निरायत पोर्टल भी जो है वो उसका उद्घाटन किया। ऑलरेडी इस क्वेश्चन को कर चुके हैं। पेटीएम की जो ट्वेंटी ट्वेंटी सीरीज हुई है इंडिया और साउथ अफ्रीका के बीच में, सबको पता है पांच मैचेस की सीरीज थी, दो मैच जो है वो पहले साउथ अफ्रीका ने जीत लिया, अगले दो मैच इंडिया ने जीत लिए, जो पांचवा था वो ड्रॉ हो चुका, तो टाई ब्रेकर रही है ये सीरीज।
गरीब कल्याण रोजगार अभियान जो है वो हम ऑलरेडी कर चुके हैं, इसको डिस्कस दो साल पूरे कर चुका है। तो 24 जून 2022 के क्वेश्चन के ऊपर आता है। क्वेश्चन है किसको मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ अपॉइंट किया गया है इन्फोसिस का? तो क्वेश्चन का आंसर जो है वो बहुत ही सिंपल था। क्वेश्चन का आंसर था सलिल पारेख जी। तो आंसर क्या होगा इसका? ए होगा। अब आते हैं question of the day. Question of the day है किसको नया चीफ इलेक्शन कमिश्नर इंडिया का अपॉइंट किया गया है, लेकिन उसका आंसर मुझे आपने कमेंट बॉक्स में बताना है और साथ में आपने नंबर भी बताना है कि कौन से नंबर के चीफ इलेक्शन कमिश्नर ये अपॉइंट हुए हैं। मैं आपके आंसर का वेट करूंगा, लेकिन वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और आप हमारे हर तरह के चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जैसे कि फेसबुक हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, लिंक्डइन हो गया और साथ में टेलीग्राम चैनल हो गया। लेकिन लाइफ को बहुत ज़्यादा सीरियस नहीं लेंगे, हमेशा खुश रहेंगे और अपनी सेहत का जरूर ध्यान रखेंगे। Thank you guys, take care and bye bye.